असलाम अलेकुम वियर्ज मैं हूँ आपकी होस्ट मुवना बतूल और आज में लेकर आई हूँ आपके लिए आपका अपना शोर जिसका नाम है गोल्डन मुवमेंट्स विद वीनस वियर्ज आज की जो हमारे साथ गेस्ट हैं वो पाकिस्तान फिर्म इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम है और एक चमकता दमकता सतारा है हनी खान हमारे साथ मौजूद हैं आईए इन से बात करते हैं और जानते हैं कि इस फील्ड में किस तरह से आए इसलाम लेकुम सर व इसलाम लोग ऐसी जैसे गैधरिंग होती हैं खांदानों में डांस का बहुत शॉक तो एक कंपेटिशन भी किये पर एक मुवी बन रही थी साना फंदाता तो उसमें मैंने कोरिग्राफिय भी किये चैदमिनी को से उसके बाद पर एक फिल्म बनी तलाश नदीम साब की फिल मैशालला वो दुनिया में नहीं है अलाव उनके मेख़वरत फरमाएं तो यहां से मैंने स्टार्ट लिया यहां से बच्पन से ही आपके अंदर एक अदर डांसर था उसके इलावा आपके अंदर एक सिंगर भी था मेरे पास यहां पर लिखा हुआ है स्टन्ट भी आप पर भी कम निकलें अभी भी भी ख्वाइश है और यह मैं आपको हकीकत बता रहा हूं कि मेरी ख्वाइश यह है कि अभी भी प्राजा की छट देखिया अपने उसकी हाइट पर मौत गोला रखा वाओ अच्छा और लोग नीचे से खड़े हों कर देख एक मैं बाइक चला र होता है सिंगर भी है आप गाने भी गाते हैं तो आपसे गाने भी सुनने को मिलेंगे एनिवेश केरी ओन तैंक यू अब यह है कि जैसे मैंने पॉप संगी का बताया आपको और शुरू में स्टार्टिंग में डैंस का भी बताया उसके लाबा इस्टंस भी हम बारी बारी करते हैं सबसे पहले आपने अटन सबसे पहले अपने अटन सबसे पहले आपने शुक्रिए सब एं संसे ना सबसे पहले आपने और डानसीं सबसे वह घरी एदिफ्तर सब्सेन हैं açAH और यह जो ev orada से ईभ resolu 한다 Brainkin कि एचे गाना पाट अब कॉ piss in retire को इनको इनको टोरिक्ष कमा अजय कार मेरा उसमें अच्छा बबी रजा एक डांसर दे कराशी के उन्होंने डिरेक्षिन देती वो किसी वज़े से निया सके तो वहां से में भूसला मिला डिरेक्टर इसमें बोला हनी बटा आप दो तो वहां से मेरा स्टार्ट हुआ तो उसके बाद से प्र मैंने रहां तो वह मुवी करी उसमें भी डांस परफॉर्म ता नदीम साब के साथ और फिर एक मुवी थी सियासत कमाल साब की वह बनी बनी थी एलेक्षिन के मौजूबे तो उसमें लहुर से स्पेशली निशो बाजी थी वह आई थी साहिबा की अम्मी उनके साथ मेरा गाना था उसमे अचा उसके बाद आप एक्टर बन गए तो अच्टिंग कर भी शौक तो एसन अच्टर आपने पहली फिल्म किसके साथ की देखे मेरी जो पहली फिल्में वह ऐसे चाल्ड स्टार थी स्तन अफ अंदाता और सियासत तलाश इन फिल्में तो जब मैं पहली फिल्म कर रहा था तलाश फिल्में नदीम साब की तो उन्होंने मुझे बुलाया मुझे अपी तलाग याद एबाद मुझे बढ़ने बटा क्या है जाब की तो मैंने बला सर ये बोला क्या क्या कर रहा आप पहले अपनी तालीम पुरी करो उसके बाद फिल्मे आना क्योंकि एक सीन ऐसा था पानी के जाज शिप था शम्स जाज के मारी पे वहां पे गाना शूट हो था अच्छा डिरेक्टर ने मुझे एक जगह पर कौने पर ख़ड़ कर दिया आप कहने लगे यहां पर कोड़े करिगा डांस के अच्छा अच्छा नदीम साब यहां कहड़े में केमरा उनकी तरह ह अब वुँ नको रहाए वहां कि नहीं पर दीचारा लगा वहां कमरे इसको देख भी निरहा है उनकी बलाए वहां कामरे किस पर उनकी इस वहां नहीं बना नहीं है इस अपर पहले अपनी स्ट्विपरी करो तालीम पूरी करो उसके बाद इस वीड़ में आओ आओ आपके यह इनके आड़ाइस थी यह निए पिर आपने अपनी इस्टारी जाड़ी तो प्रॉपर तरीके से फिर्म इंडुस्ट्री को जोइन किया गड़िया और आगे चुड़ी करना था मागर करनी पाया था पर किर काम भी मिल गया फिर मेरा अपना बिजनिस भी है तो उसको भी र कितने साल हो गया आपको इस इंडस्ट्री में हो गया देखें जी मेरे बीच में बीच में गड़ी आगे ताब हो जागा अगर सही मानों में देखा तो मैडम शेमी मारा की फिल्म ती दुनिया है दिल्वालों की उसमें मैं साओध, रेंबो, लैला, मीरा, रेमा और वो तो अगर प्रवालों में बनी तो उस फिल्म के रिलीज होने के बाद दो फिल्म और मिल गई एक फिल्म आइटी मेहंदी उसका गाना ता दिल हुआ बो काटा बड़ा मशूरू वा था उसमें साहिबा थी और मैं ता दो तिन फिल्म करी तो उसके बाद थोड़ा गए थोड़ा करना था लाहूर में भाजी संगीता था आगि नूर शाप की वी तो मैं किसी वज़े से पाकिसान आ गई तो वही रहा है तो वहीं से किसी को दुलन मना ले था रहा है वही नहीं सब्सक्राइब जल्द अपने बच्चे की शादी कर दें झाल की लेकल है, तर विल्ऩ मкахें भी लोग और डिर्ट में लोग्ड हैसों की दूसल के लोग जो अगा खींग चाथ लागा हुआ esos आज आप स्क्रीन पर बतादें आप किसको अपनी दुलन बनाना चाहते तो दुलन की बात निकारो हुआ हुआ है आज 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 मेरे बगर खाना भी नहीं आए हुआ था आज कि बहुत नहीं करते हैं कि किसा बनना चाहते तो झाल आज बताई है तो तो बात नहीं कि कि आपकी शादी तै होगी जी फिर वह वाली साब ने बस इसे लिए शादी भी कर दी टोटल अरेंज मैरेज थी बिलकुल अच्छा देखा भी नहीं था ने देखा था देखा था पसंद किया था पहले आप पहले अम्मा ने कहा था बेटिया बेटा ये देखो ये लड़की अपने अपमी थी अपनी के अंदिगाल बश्वर में हो गया था तो पापा थे तो पापा के दोस्की बेटी थी ती तो यानि तुम शोबिस में चले गए हो तो हम चारें के भाई ये फिर उनकी डिमांड थी कि लाइन चोड़ दे आप अच्छा आपके सुस्राइव लोग मैं आजाओंगा जाओंगा मैं जब वो जब वो कहते है ना कि एक अर्सा गुदर जाता है एक टाइम पिरिट गुदरने के बाद जब एक अंडिस्टैंडिंग हो जाती है फिर लड़की को मौलुम चलता है कि नहीं सिरिफ मेरा ही है इनके तब उनको पूरी होगी। कि अब पहीं लैरा लίο जाने वोला लेके आप बात है हमारी फ्रड बहुत अच्छी है हम इसमें जरूरी नहीं कि अप लोग कहते है कि नहीं मैं बहलत हुड़तों सब को आना चाहिए है इस पिरिण में सब को आना चाहिए इंस्सान को खुद अच्छी ऊच्छा हो तो इसमें कोई भुरी बात निए गैए अचिए उन्ठीना चाहिए लडकी को समझना चाहिए लिकिन हमेशांगे को कियो आ इसमेशना ँड़का भी समझता ख्रश आ जा रहा है और आयगा मच्हाः जांग लडकी को समझना भी समझझता थै अच श्रुटाब demolished सुरूं तो फैमिली ने आपको कितना सपोर्ट किया धर वालों में से यह यह रहु है आपके डाद ने आपको सपोर्ट किया जी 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 आच्छा वो यह सोचते पर कि यह शायद एक होता है ना मैरा जैसे जनूने में कुछ करना चाहरा हूं तो वाली साब की खुष्टिया प्ना बॉलीवोर्ट गें, उनकी डैंस देख रहा हूं, उनकी फिल्मे देख रहा हूं, तो मेरा जो समझ लिए अस्ताद है वो उस दोर का वीसी आ रहा है, तो उसको देखके मेंचे शौक चड़ा, फिर वो बस लगा रहा जुस्तोजूमें, वाली साब ने का एक उन्हों ने बिल तो में जो यकिन नी था कि अग्याए तो उनकी यकिन लिए यख एगा तो आपको अपने घर पे बुलाया तो उनकी आपको अपनी प्रम कास्ट कर रहे हैं ये रोल है ये टोकन मनी है ये रटन टिकेट है ये ए एक्स बाइड जो भी ता तो अस वागत क्या थी ती अपकी मैं शुकर अदा कि मैं अलाज तो म सब्त एड है किस ठी Bemचा क्या तो ने शुकर अदा किया अदा किरी है क्स अचाने के उनकाम कार् सब्सू भी चेड़कों अबहरों को अपन्चन की लिए परिशतो क्यागा थे तो दोड़मों ना चला हुई जड़ लगे तो थोड़ मौ वो डर रहे थे कि यार हमारी ओलाद कि इसी घलत रास्ते पर इन निकिल जा बिल्कुल हर माबाप के लिए रड़का हो या रड़की हो उनको ये उनको ये सोचना चाहिए कि बच्चे का माइंड किस तरफ है अब मेरी जिस्तु जो थी तो मेरा बेटा ये चाहेगा तो मैं इसको कभी नहीं रोकुगा मैं देखोंगा इसको माइंड किस तरफ जा रहा है बिल्कुल अगर मैं सपोर्ट कर भी दोंगा उसके अंदर कुछ एफट्स नहीं हो दो वो कुछ निकर बाएगा बिल्कुल ऐसे यही मेरी सोच यहीं आप कहना चाहर है कि इंसान के अंदर इतना टालेंट होना चाहिए कि अगर वो जिस फील्ड में जाना चाहता है उसको कम असकम वहां का कुछ तो आना चाहिए तो मैंने सुना आप सिंगर बहुत अच्छ है आपकी अल्बम आ चुकी है जी हमारी ओडि तेरा प्यार कम नहोगा तुझे भूल जाओ मुझे से कभी सितन नहोगा मेरे दिल से जिन्दगी बल तेरा प्यार कम नहोगा मुझे अपन साथ लेकर मेरा दिल जहां भी जाए मेरे साथ साथ होंगे तेरी चाहतों के साए जो अठे किसी की जाने दिल वो मेरा कदम नहोगा तुझे भूल जाओ मुझे से कभी सितन नहोगा मेरे बिल से जिन्दगी बल तेरा प्यार कम नहोगा वेल देन आप बहुत अच्छा गाते हैं और इसी खुबसूरत गाने के साथ हम चलते हैं एक चोटी सी ब्रेक की तरफ मिलते हैं आप से ब्रेक के बाद प्रेक के बाद